दिल्ली में हो रही घूर हिंसा जानमाल के नुकसान और हर रोज बिगर्थी स्थिती पर गंभीर चिंता व्यक्त करते हुए आज कांगरिस कार्यसमीटी की एक आपात का अलीन बैटक हुए पीछले इत्वार से हो रहे हैं लगतार दर्दनाक हाथ सुके पीछे एक सोचा समझा शर्यंत्र है इस साजिश को देश ने दिल्ली के चुनाव के दोरान भी देखा भरतिय जन्ता पार्टी के अनेक निताव ने भरकाव भाशन देकर दर और नफरत का महौल फिलाया एक ऐसा बयान एक भाश्पानेता के द्वारा पीछले इत्वार को भी दिया गिया जब उसने दिल्ली पुलीस को तीन दीन का अल्तिमेतम देते हुए कहा कि तीन दीन बीटने के बाद हमें कुछ नहीं कहना पीछले बहातर गंते में केंद्र और दिल्ली सरकार द्वारा जान बूच कर कुछ कर्यवाही ना करने के कारण 20 से अधिक जिन्दगिया जा चुकी है दिल्ली पुलीस के एक हैट कॉंस्टबल की जान गई है और एक पत्रकार सहीट सैक्रो अस्पताल में गंभीर इंजरिस के साथ बढ़ती है उत्तरपूर्वी डिल्ली में चारो और हिंसा फैली है कांग्रिस कार्यसमीटी सब परिवारों के साथ अपनी गहरी समदेदना द्याक्ट करती हैं जिन्होंने अपने परिवार के प्रियजनों सदस्यों को खोया है और कामना करती है कि सब घायल जल्दी से जल्दी ठीक हो पूरी स्टिती को देखते हुए कांग्रिस कार्यसमीटी का मानना है कि डिल्ली में मुझूद स्टिती के लिए केंदर सरकार खास तोर से घ्रहमंत्री जिम्मेदार है फोरें तोर से जिम्मेदारी लेते हुए घ्रहमंत्री को अपना इस्टीफा देना चाहिए दिल्ली के मुक्यमंत्री और दिल्ली सरकार भी शांती और सद्भाव बनाये रखने में पूरी तरे से विफल हैं तथा जिम्मेदार है दोनों सरकारों की जिम्मेदारी निभाने में विफलता से के कारण देश की राज़दानी इस त्रसडी का शिकार बनी है कांग्रेस कारे समीटी देश की और से सवाल पूछती है नमबर एक पीछले इत्वार से देश के ग्रहम मंत्री कहा थे और वो क्या कर रहे थे नमबर दो पीछले इत्वार से दिल्ली के मुख्य मंत्री कहा थे और क्या कर रहे थे नमबर तीन दिल्ली चुनाव के बाद इंटेलिजिंस एजिंसी के द्वारा क्या जंगकारी दी गही और उन पर क्या करवाई हुई नमबर चार इत्वार की राद से कितनी पुलीस फॉर्ज दंगो वाले इलाके में लगाए गई जब ये साफ था बिल्कुल साफ था कि दंगे और ज्यादा फैलने वाले हैं नमबर पाँच जब दिल्ली में हलात बे काबू हो गए थे पुलीस का और पुलीस का कॉंट्रोल नहीं बचा था तो ऐसे में और सेंट्रल परामिलिटरी फॉर्सेज क्यों नहीं बुलाया गिया